अगर आप पुलिस फोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो मुझे नहीं लगता कि इससे बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो सकती है गाइस। जी हाँ, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट Notification जो UPSC ने हाल ही में रिलीज़ करी है, जो है आपकी Assistant Commandant की पोस्ट। जी हाँ, सीपीएफ की वैकेंसी इस बार निकाली है यूपीएस UPSC ने। सीपीएफ की आपकी फुल फॉर्म होती है Combined Central Armed Police Force और इस बार AC that is Assistant Commandant की पोस्ट निकली है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं चाहता हूं आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और देखने के बाद, सारी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म को ज़रूर भरना और अपना सिलेक्शन ज़रूर लेना। चलिए बात करते हैं सबसे पहले एप्लीकेशन डेट की। तो एप्लीकेशन डेट जो है वो 15 अप्रैल से शुरू हो चुकी है ऑनलाइन, आप एप्लीकेशन फिल कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ लास्ट डेट की मेरे दोस्तों, तो जो लास्ट डेट है वो फिफ्थ ऑफ मई की है। जो आपकी पेमेंट मोड है वो ऑनलाइन ही है। अगर मैं फ़ीस की बात करता हूँ तो आपको जो फ़ीस पे करनी है जनरल कैटेगरी और ओबीसी उनकी है दो सौ रुपये और SC, ST and women candidates उनकी है निल, that is ज़ीरो, उनको कोई अमाउंट पे नहीं करना। तो I think ये बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी है उन स्टूडेंट्स के लिए जो एक तो आर्म फोर्सेस में जाना चाहते हैं, दूसरे जिनके अभी हाल ही में बहुत सारे कोविड की वजह से एग्ज़ाम कैंसिल या डिले हुए हैं। तो ऐसे ऐसे करंट सिनेरियो में अगर कोई Notification निकलती है तो I think इससे बेस्ट चीज़ हो नहीं सकती। इसकी सबसे अच्छी खास बात यह है दोस्तों कि जो एग्ज़ामिनेशन की डेट है वो है आपकी एट्थ ऑफ अगस्त और अभी चल रहा है अप्रैल, तो चार पाँच महीने आपके पास है। तो आप अभी एक्सक्यूज़ नहीं दे सकते कि मेरे पास टाइम कम है, एक दो महीने बाद आपको पेपर देना है तो आपकी तैयारी पूरी नहीं हुई है। आप आराम से बैठ के तैयारी कर सकते हो। इस वीडियो में मैं बात करूंगा आपके एग्ज़ामिनेशन पैटर्न की और मैं आपको बताऊंगा कि एग्ज़ामिनेशन पैटर्न कितना ईजी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, पोस्ट की बात करते हैं। टोटल पोस्ट इसमें 159 है, पिछली बार से थोड़ी सी कम है, लेकिन आपको जो सिलेक्शन चाहिए वो किसी एक सीट पे चाहिए। तो आपको कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि 159 पोस्ट जो है वो बहुत कम है, पता नहीं हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। इसके अंदर जो ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडेड है इस बार कंबाइंड है बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, आईटीबीपी और एसएसबी। हर एक ऑर्गेनाइजेशन में कितनी वैकेंसीज है इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन जानने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे ऑफिशियल Notification अटैच कर दिया है। काइंडली आप उससे गो थ्रू ज़रूर होना ताकि आपको बेटर क्लैरिटी मिल सके और अकॉर्डिंगली आप अपना प्रेफरेंस जो डिपार्टमेंट है वो चूज़ कर सको। एग्जामिनेशन की बात करें या एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी बेसिकली बहुत सिंपल है जो चेक करी जाती है नॉर्मली हर एक एग्जामिनेशन में। सबसे पहली है आपकी एज एलिजिबिलिटी। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो मेरे दोस्तों तो 21 से 25 साल होनी चाहिए आपकी। अगर आप ओबीसी तो जो नॉर्मल रिलैक्सेशन आपको मिलता है 3 साल का वो मिलेगा। अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको जो रिजर्वेशन जो मिल रहा है वो 5 साल का मिल रहा है। तो आप इन पर्टिकुलर एज क्राइटेरिया के हिसाब से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो एलिजिबिलिटी चेक करके। सबसे बेस्ट चीज़ इसमें मुझे जो लगी वो लगी आपकी एजुकेशनल एलिजिबिलिटी। आपको सिर्फ ग्रेजुएट होना है, that is you should be a graduate. कोई परसेंटेज मैटर नहीं करती कि आपके, आपने कितनी परसेंटेज, अ, आपने हासिल करी है अपने ग्रेजुएशन में, आपको सिर्फ ग्रेजुएशन चाहिए। इसके अलावा आपका एक फ़िज़िकल टेस्ट होगा। नॉर्मल सी बात है, इस एग्ज़ामिनेशन में फ़िज़िकल टेस्ट होना ही होता है क्योंकि आर्म फोर्सेस की जॉब है, वर्दी जॉब है। अगर मैं एग्ज़ामिनेशन पैटर्न आपको बताऊं, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि बहुत इजी है, ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है, तो एग्ज़ामिनेशन पैटर्न जो है वो कुछ इस तरीके से है कि आपका रिटन एग्ज़ामिनेशन होगा, दो पेपर होंगे, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। जो दो पेपर होंगे उसकी टाइमिंग्स भी दी हुई है। पेपर वन की अगर मैं बात करता हूँ आपसे तो पेपर वन होगा आपका 250 नंबर का। सुबह 10 बजे से 12 बजे तक आप पेपर दोगे अपना पेपर वन। और पेपर वन में जो क्वेश्चंस होंगे वो बहुत ही सिंपल है, आपके क्वांट, रीजनिंग और आपका डीआई से पूछा जाएगा, जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आपने जब पेपर वन दे लिया तो आपको दो से तीन घंटे का ब्रेक दिया जाएगा। फिर दो बजे से पाँच बजे तक आपका होगा पेपर टू। पेपर टू में आपसे नॉर्मली पैसेज, कॉम्प्रिहेंशन, राइटिंग ये सारी चीज़ें पूछी जाएगी। दो सौ नंबर का पेपर है। उसके बाद आपका होता है इंटरव्यू। इंटरव्यू आपका एक सौ पचास नंबर का होगा और उसके बाद फाइनली आप मेरिट लिस्ट के बेसिस पे आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा कि आप सेलेक्टेड हो या आप रिजेक्टेड हो। फिज़िकल जो मैंने आपको बताया था इसमें कि फ़िज़िकल में क्या-क्या पूछा जाएगा, तो बेसिकली फ़िज़िकल में आपकी हाइट चेक करी जाएगी। मेंस की अलग है, वुमेंस की अलग है। आप Notification में जाके चेक कर सकते हो कि मेंस की हाइट कितनी मांगी है और वुमेंस की हाइट कितनी मांगी है। साथ ही साथ आपकी चेस्ट, दो रेसेस हैं इसमें, 100 मीटर, 400 मीटर, उसकी टाइमिंग्स आप चेक कर लेना। शॉर्ट पुट भी है, वो सिर्फ मेंस कैटेगरी के लिए है, वुमेंस के लिए नहीं है। ये सारी डिटेल्स आपको कैसी लगी और क्या आप इंटरेस्टेड हुए इस पर्टिकुलर वीडियो को देखने के बाद सीपीएफ में अप्लाई करने के लिए? अगर हाँ तो अभी Notification पे नीचे क्लिक करो और अपना फॉर्म भर दो और तैयारी स्टार्ट कर दो। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आप चाहते हो ऐसी ही वीडियो मैं आप लोगों के समक्ष रख सकूं, आप लोगों को प्रोवाइड करवा सकूं, ताकि आप लोगों को पहले पता चल सके इस ए, हमारे चैनल के माध्यम से कि क्या-क्या Notification रिसेंटली निकल रही है जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकती है आपकी प्रिपरेशन में। अगर आप चाहते हो हम आपकी हेल्प करें तो इस पर्टिकुलर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आपको अपडेट्स मिल सके आने वाली नोटिफिकेशंस की। Thank you guys.